दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। बड़ी खबर 27 सितंबर को भारत बंद का आह्वान। भारत बंद का व्यापक असर बिहार में दिखेगा। सिर्फ आवश्यक सेवाओं को छूट देंगे, स्कूल कॉलेज सब पर असर पड़ना तय। जी हां, संयुक्त किसान संगठनों के आह्वान पर 27 सितंबर को भारत बंद का आह्वान है। संगठन का कहना है कि 10 महीने से दिल्ली में किसान डटे हुए और सरकार उनकी मांगे नहीं मान रही है। उल्टे निजी और राष्ट्रीय संपदा को बेचने पर आमदा है, इसलिए बंद का आह्वान किया गया है। दिन सोमवार का है, इसलिए लोगों को परेशानी झेलनी पड़ेगी। लेफ्ट पार्टियों का समर्थन तो बंद को है ही, महागठबंधन की पार्टियां राजद और कांग्रेस भी साथ दे रही है। बिहार में यह बंद इसलिए व्यापक होगा क्योंकि इसमें बिहार के स्थानीय मुद्दों को भी महागठबंधन ने बैठक कर जोर दिया गया है। आपको बता दें कि किसान महासभा के राष्ट्रीय सचिव रामधारी सिंह कहते हैं कि हमने सभी तरह के लोगों से बंद रखने की अपील की है। बिहार की बात करें तो पटना में बंदी का असर ज़्यादा दिखेगा। पटना जंक्शन से जुलूस निकलेगा और डाक बंगला चौराहों को बंद कर दिया जाएगा। बड़ी संख्या में ग्रामीण इलाकों से लोग पटना पहुंचेंगे। मसौढ़ी, जहानाबाद, बिहटा, फुलवारी आदि इलाकों में ट्रेन भी रोकी जा सकती है। सिर्फ आवश्यक सेवाओं को छोड़ने का फैसला लिया गया है। खबर, बिहार बोर्ड ने फिर बढ़ाई मैट्रिक इंटर वार्षिक परीक्षा फॉर्म भरने की लास्ट डेट। जी हां, बिहार बोर्ड ने मैट्रिक और इंटर परीक्षा 2022 के लिए ऑनलाइन फॉर्म भरने की तारीख 1 अक्टूबर तक बढ़ा दी है। बोर्ड द्वारा अंतिम बार तिथि बढ़ाई गई है। बोर्ड की माने तो छात्र हित में अंतिम बार यह मौका दिया गया है। आपको बता दें कि इसकी अंतिम तिथि 24 सितंबर थी। वहीं जिन छात्रों का ऑनलाइन आवेदन के बाद चालान जमा नहीं हो पाया है, वे 4 अक्टूबर तक चालान जमा कर सकते हैं। साथ ही बिहार बोर्ड के अनुसार इस अवधि के दौरान मूल रजिस्ट्रेशन कार्ड में भी नाम, माता पिता का नाम, फोटो, जन्म तिथि, जाति, धर्म, लिंग और विषय आदि में ऑनलाइन सुधार भी कराया जा सकता है। त्योहार में बिहार आने वाले लोग के लिए बड़ी खबर, बहत्तर घंटे पहले का आरटीपीसीआर निगेटिव जांच रिपोर्ट दिखानी होगी। जी हां, अगर आप त्योहार में बिहार आना चाहते हैं तो आपके पास बहत्तर घंटे पहले का आरटीपीसीआर निगेटिव जांच रिपोर्ट होना चाहिए। दूसरे राज्यों में बढ़ते कोरोना संक्रमण को देखते हुए राज्य सरकार ने यह निर्णय लिया है। क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक में इस बात की आशंका जताई गई कि दूसरे प्रदेशों से त्योहारों में अधिक से अधिक बिहार आएंगे, इसीलिए 26 सितंबर से 15 नवंबर तक बिहार आने वाले लोगों को निगेटिव रिपोर्ट दिखाना होगा। सरकार ने निर्णय लिया है कि जिन राज्यों में कोरोना संक्रमण के ज़्यादा मामले और डेल्टा प्लस वेरिएंट सामने आ रहे हैं, वहां से बिहार आने वालों को अपने साथ बहत्तर घंटे पहले कराई आरटीपीसीआर निगेटिव जांच रिपोर्ट लानी होगी।
की पहली खबर है, यात्रियों की सुविधाओं के लिए बिहार में सात जोड़ी पैसेंजर स्पेशल ट्रेन फिर से चलाई जाएगी। जी हाँ, यात्रियों की सुविधाओं के लिए पूर्व मध्य रेल द्वारा वर्तमान में संचालित स्पेशल ट्रेन की कड़ी में और छह जोड़ी पैसेंजर स्पेशल एवं एक जोड़ी स्पेशल एक्सप्रेस ट्रेन का परिचालन पुनर्बहाल किया जा रहा है। इन ट्रेनों से यात्रा के दौरान यात्रियों को कोविड नाइन्टीन मानकों का पालन करना अनिवार्य होगा। ट्रेन में यात्रियों को स्पेशल किराया देना होगा। आपको बता दें कि जिन पैसेंजर स्पेशल ट्रेन का परिचालन शुरू किया जा रहा है उसमें Samastipur Jaynagar Samastipur passenger special train, Gaya Bakhtiyar Gaya passenger special train, Rajgir Bakhtiyarpur Rajgir passenger special train, Gaya Patna Gaya passenger special train और Jaynagar Patna Jaynagar passenger special train शामिल है। खबर, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का बिहार दौरा 20 अक्टूबर को विधानसभा के शताब्दी समारोह में होंगे शामिल। जी हां, देश के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद अगले महीने बिहार दौरे पर आने वाले हैं। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद 20 अक्टूबर को पटना आएंगे। राष्ट्रपति कोविंद 21 अक्टूबर को बिहार विधानसभा भवन के शताब्दी समारोह में शिरकत करेंगे। राष्ट्रपति के दौरे को लेकर बिहार विधानसभा अध्यक्ष विजय कुमार सिन्हा ने जानकारी दी है। अगली बड़ी खबर, पटना की तर्ज पर वेंकटपुर व सोनपुर में होगा गंगा आरती। पर्यटन मंत्री बोले, अन्य शहरों की भी है तैयारी। जी हाँ, राजधानी के गांधी घाट की तर्ज पर जल्द ही राज्य के दूसरे शहरों में भी नियमित गंगा आरती शुरू होगी। पर्यटन मंत्री नारायण प्रसाद के निर्देश पर विभाग ने इसको लेकर तैयारी शुरू कर दी है। आपको बता दें कि सबसे पहले 7 अक्टूबर को गोपालगंज के वेंकटपुर में गंगा आरती का आयोजन किया जाएगा। मंत्री के अनुसार यहाँ भी नियमित हर शनिवार व रविवार को गंगा आरती आयोजित की जाएगी। इसके बाद जल्द ही सोनपुर में हरिनाथ नाथ मंदिर समीप घाट पर भी गंगा आरती शुरू की जाएगी। बड़ी खबर, बिहार आने वाले ट्रेनों की बढ़ेगी सुरक्षा, रात की ट्रेनों में तैनात रहेगी आरपीएफ की स्पेशल टीम। जी हां, अगले माह से पर्व त्योहार के शुरू होने को लेकर ट्रेनों में यात्रियों की सुरक्षा के लिए आरपीएफ की ओर से योजना तैयार की गई है। खासकर रात वाले ट्रेनों में आरपीएफ की खास नजर रहेगी। जानकारी के अनुसार दिल्ली व मुंबई से आने वाले अधिकांश प्रमुख ट्रेनों में आरपीएफ की तीन टीम विभिन्न रूटों पर चौकस रहेगी। अगर जरूरत पड़े तो टीम और बढ़ाई जाएगी। इसके अलावा आरपीएफ की महिला बटालियन मेरी सहेली भी यात्रियों की सुरक्षा में मुख्य भूमिका निभाएगी। अगली बड़ी खबर, 15 नवंबर तक बिहार में खुल जाएंगे आंगनबाड़ी और बच्चों के सभी स्कूल, नीतीश सरकार का फैसला। जी हां, बिहार में 15 नवंबर तक आंगनबाड़ी और बच्चों के सभी स्कूल खोलने का ऐलान कर दिया गया है। नीतीश कुमार की अध्यक्षता में क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक में यह फैसला लिया गया है। अब बिहार में 15 नवंबर के बाद सभी स्कूल पूर्णतः खोल दिए जाएंगे। हालांकि स्कूलों को कोरोना नियमों का पालन करना अनिवार्य होगा।
खबर, राज्य में इलेक्ट्रिक बसों का किराया घटा, पास की भी ले सकेंगे सुविधा। जी हां, बीएसआरटीसी ने इलेक्ट्रिक बसों के किराए में दस रुपये तक की कमी की है। नई दरें शुक्रवार से लागू हो गई है। साथ ही शुक्रवार से ही यात्रियों को दैनिक, वीकेंड और मासिक पास भी जारी किया जाएगा। इसकी दरें बीएसआरटीसी ने घोषित कर दी है। गांधी मैदान से दानापुर जंक्शन तक सभी पास मान्य रहेंगे। इलेक्ट्रिक बस के ये पास सीएनजी बसों के लिए भी मान्य होंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बिहार राज्य पथ परिवहन निगम की नगर सेवा की इलेक्ट्रिक बसों में मंथली पास सेवा भी शुरू कर दिया गया है। रोजाना यात्रा करने वाले यात्रियों को इससे काफी राहत मिलेगी। एक ही पास पर सीएनजी और इलेक्ट्रिक बस में यात्रा कर सकेंगे। महिलाओं को विशेष रियायत दी गई है। बड़ी खबर, गोड्डा रांची वाया भागलपुर जमालपुर चलेगी ट्रेन, उनतीस को हरी झंडी दिखाएंगे रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव। जी हां, गोड्डा रांची एक्सप्रेस का उद्घाटन उनतीस सितंबर को होगा। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव सप्ताह में तीन दिन चलने वाले इस ट्रेन को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से हरी झंडी दिखाएंगे। गोड्डा में स्थानीय सांसद निशिकांत दुबे भी मौजूद रहेंगे। उनतीस सितंबर को उद्घाटन स्पेशल ट्रेन चलेगी जो दिन के एक बजकर पंद्रह मिनट में गोड्डा से रवाना होगी। ट्रेन का नियमित परिचालन तीस सितंबर को रांची से और एक अक्टूबर को गोड्डा से होगा। आपको बता दें कि गोड्डा से यह ट्रेन बुधवार, शुक्रवार और रविवार को भागलपुर, जमालपुर, किऊल होकर रवाना होगी। वह रांची से यह ट्रेन गुरुवार, शनिवार और सोमवार को चलेगी। यह ट्रेन पहले भागलपुर से रांची के बीच चलाई जा रही थी, अब इस ट्रेन को गोड्डा तक विस्तारित कर दिया गया है। बड़ी खबर, पटना में अब हेलो वॉरियर्स, अब वैक्सीन की दूसरी डोज के लिए आएगी कॉल, स्टूडेंट फोन पर बताएंगे दूसरी डोज का फायदा। जी हां, कोरोना की दूसरी डोज लेने वालों की संख्या कम हो रही है। अब ऐसे लोगों को बूथ पर लाने को लेकर बड़ी तैयारी चल रही है। पटना में हेलो वॉरियर्स का कॉन्सेप्ट लाया गया है। इसके माध्यम से स्टूडेंट ऐसे लोगों को फोन करेंगे जो पहला डोज लेने के बाद दूसरी डोज के समय के बाद भी वैक्सीन लेने नहीं आए हैं। एएन कॉलेज की एएनएसएस इकाई और केयर इंडिया के बीच मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन होने के बाद टेलीकॉलिंग की व्यवस्था बन रही है। एक स्टूडेंट को एक दिन में पंद्रह से बीस लोगों को मोटिवेट कर बूथ तक लाने का जिम्मा दिया गया है। बिहार के हर प्रखंड को मिलेगी आधुनिक एम्बुलेंस, एक सौ दो पर फोन कर मुफ्त में ले सकेंगे सुविधा। जी हां, बिहार के हर प्रखंड को निकट भविष्य में एक एक जीवन रक्षक एम्बुलेंस दी जाएगी। यह जीवन रक्षक एम्बुलेंस सभी प्रकार के संसाधनों से लैस होगी। एम्बुलेंस में ऑक्सीजन सिलेंडर के साथ ही आईसीयू जैसे उपकरण भी लगे होंगे। मरीज के घर से अस्पताल पहुंचने की अवधि में ये जीवन रक्षक यंत्र उसकी जान बचाने में मदद करेंगे। कोरोना काल में एम्बुलेंस के उत्पन्न संकट को देखते हुए सरकार ने सभी पाँच सौ चौंतीस प्रखंडों को एक एक जीवन रक्षक एम्बुलेंस देने की योजना पर सहमति दी है। साथ ही सरकार ने बिहार के लोगों के लिए एम्बुलेंस की सेवा मुफ्त कर दी है। कोई भी जरूरतमंद व्यक्ति एक सौ दो पर फोन करके मुफ्त एम्बुलेंस की सेवा प्राप्त कर सकता है। इसके अलावा मोबाइल ऐप के जरिए भी एंबुलेंस बुक करने की सुविधा प्रदेश में बहाल की जा चुकी है। बड़ी खबर, बिहार का बदला मौसम, पटना समेत कई जिलों में अगले दो दिनों तक बारिश के आसार। जी हाँ, बिहार में मौसम का मिजाज बदला हुआ है। पिछले दो दिनों से रुक रुक कर बारिश का सिलसिला जारी है। पटना मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार बारिश का यह दौर अगले दो दिनों तक जारी रह सकता है। मौसम विभाग के अनुसार पिछले दो दिनों से ट्रफ रेखा उत्तर बिहार से शिफ्ट होकर पश्चिम पूर्व की ओर जा रही है। इसके साथ ही बंगाल के खाड़ी में स्थित चक्रवर्ती हवा का क्षेत्र पश्चिम की तरफ झारखंड बिहार के साथ ही हिमालय के तराई तक प्रसारित हो रही है, जिसके प्रभाव से बिहार के कई जिलों में बारिश का अनुमान है। बड़ी खबर, वैक्सीनेशन के नई गाइडलाइन जारी, सरकार का बड़ा फैसला, जो लोग सेंटर पर नहीं जा सकते उन्हें घर जाकर लगाई जाएगी कोरोना वैक्सीन। जहां देश में कोरोना के नए मामलों में लगातार गिरावट आ रही है, वैक्सीनेशन का आंकड़ा भी तिरासी करोड़ के पार हो गया है। इसी बीच सरकार ने बड़ा फैसला लेते हुए डोर टू डोर वैक्सीनेशन की अनुमति दे दी है। इसके लिए गाइडलाइन में जारी कर दी गई है। नीति आयोग के सदस्य डॉक्टर वी के पाल ने गुरुवार को इसकी जानकारी दी है। उन्होंने कहा कि हम उन लोगों के लिए घर पर टीकाकरण शुरू कर रहे हैं जो सेंटर पर जाने में सक्षम नहीं है। इसके लिए एडवाइजरी भी जारी की गई है। आदेश में कहा गया कि वैक्सीनेशन सेंटर पर जाने में अक्षम लोगों को टीका लगाना सुनिश्चित किया जाए। सभी राज्य और केंद्र शासित राज्य इसके लिए खास इंतजाम करें। बड़ी खबर, कन्हैया कुमार और जिग्नेश मेवानी थामेंगे कांग्रेस का दामन, 28 सितंबर को हो सकते हैं शामिल। जी हाँ, सियासी गलियारों से एक बड़ी खबर सामने आ रही है, जिसमें यह संभावना जताई जा रही है कि जेएनयू छात्र संघ के पूर्व अध्यक्ष कन्हैया कुमार और गुजरात के निर्दलीय विधायक जिग्नेश मेवानी कांग्रेस का दामन थामेंगे। पार्टी सूत्रों के मुताबिक 28 सितंबर को दोनों कांग्रेस में शामिल होंगे। कन्हैया कुमार और जिग्नेश मेवानी को कांग्रेस में शामिल गुजरात प्रदेश कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष हार्दिक पटेल की अहम भूमिका है। इन दोनों नेताओं और कांग्रेस के नेतृत्व के बीच बातचीत की मध्यस्थता हार्दिक पटेल कर रहे हैं। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि आज होने वाले आईपीएल मुकाबले में कौन सी टीम जीतेगी, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।